हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel khana pakana. आज हम बनाने वाले हैं इफ्तार में कुछ स्पेशल, तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर tata sampann का रेडीमेड आटा यूज़ करने वाले हैं moong dal vada mix का। तो चलिए इसे स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टार्ट करते हैं। इससे हार्डली पाँच या दस मिनट में रेसिपी रेडी हो जाती है। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। तो यहाँ पर हमने एक छोटी सी प्याज है उसे बारीक चॉप करके लेना है। जैसा कि ये एक पैकेट 180 ग्राम के हिसाब से, लेकिन मैंने यहाँ पर आधा ही पैकेट बना रही हूँ क्योंकि हमारे घर पर हम दो ही मेंबर है इसलिए। तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छा से हमें एक आटा गूंद लेना है इसका। यहाँ पर एकदम पतला आटा नहीं रखना है क्योंकि हम दाल वड़े बना रहे हैं इसलिए। तो यहाँ पर हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए हैं और इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक हम तेल गरम कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये दाल जो आटा रेडी किए है वो परफेक्टली हो गया है 10 मिनट में सेट। तो यहाँ पर तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया। यहाँ पर अभी हम छोटे-छोटे इसके बॉल्स बनाकर तेल में ऐड कर देते। तेल अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर हमने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर इसका अच्छा से एक कलर आ जाए तब तक हमें इसे फ्राई करना है। आपको ब्रेड पकौड़ा कैसे बनाना है या तो आपको पाव का पैटीज़ कैसे बनाना है वो हमने पिछली वीडियो में बता चुके हैं, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पर जो वड़ी है परफेक्टली रेडी हो गए हैं। आप इसका कलर उसका टेक्सचर देख सकते हैं। तो अभी इसी तरीके से हम बाकी सब कर लेते हैं और कितना क्रिस्पी बना हुआ है ये। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हार्डली 10 मिनट में रेडी हो जाने वाला moong dal vada वो भी रेडी है। यहाँ पर हमने सिर्फ टाटा का संपन्न आटा यूज़ की है। तो आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। Thank you, bye bye.